जय हिंद फ्रेंड्स, आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel में स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे और मेंस के लिए ज़बरदस्त मेहनत आप लोग कर रहे होंगे। एक एक मिनट का आप लोग यूटिलाइज कर रहे होंगे, क्योंकि ये मेंस है, पीटी नहीं है। मेंस है तो मेंस की तरह आप लोग प्रिपरेशन भी कर रहे होंगे। शादी का सीजन भी चल रहा है, सब चीज़ को इग्नोर करना है, मेंस पर फोकस करना है, क्योंकि यही जो समय है आपके 10 या 15 दिन, ये डिसाइड करेगा कि आपका फ्यूचर क्या होने वाला है। आपका पूरा फ्यूचर सपना इसी 10 दिन पर टिका हुआ है। तो मैं उन फ्रेंड्स के बारे में बात कर, बात कर रहा हूं जिनका 25 तारीख को दरोगा मेंस का exam है और बहुत अभी कंफ्यूजन में वो लोग हैं। थोड़ा सा मतलब exam नज़दीक आता है तो हर किसी के मन में आता है। बहुत सारे ऐसे फ्रेंड्स बोल रहे हैं कि टाइम हम लोग को बहुत कम मिला है, क्या करें इस समय में। तो देखिए, पहली बात, जो ये टाइम मिला है सिर्फ आपके लिए नहीं मिला है, जो भी प्रीलिम्स क्वालिफाई करके यहाँ तक आए हैं सबके लिए मिला है। तो अपने माइंड से निगेटिव थॉट निकाल दीजिए। जो भी टाइम मिला है उसको आप कैसे यूटिलाइज करते हैं ये आपका दिखेगा मेंस में। तो ये पहली बात कि आप लोग निगेटिव विचार जो भी माइंड में आ रहे हैं इसको निकाल दीजिए। समय सबके लिए समान मिला है, ये नहीं सोचना है कि कम समय मिला है। और दूसरी बात, थोड़ा सा स्टडी को लेकर कि कैसे आप लोग पढ़ रहे हैं, तो प्रीलिम्स और इसका सिलेबस लगभग एक ही है, सिवाय करंट अफेयर्स के जगह इसमें मैथ रखा गया है। तो आप लोग से उम्मीद करता हूँ कि थोड़ा सा जो भी बेसिक का मैथ बेसिक है, मतलब किसी भी चैप्टर का बेसिक, वो उसका कॉन्सेप्ट आप लोग क्लियर रखिएगा, क्योंकि जब तक आप लोग मैथ रीजनिंग में अच्छा नहीं कर पाइएगा मेरिट बनना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि 20 से 25 क्वेश्चन वहाँ से आते हैं। तो ये हो गया बात कि जो भी मैथ का जो भी चैप्टर है उसका कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर, क्लियर रखिए। और तीसरी बात ये कि जब भी आप प्रैक्टिस सेट लगा रहे हैं तो यह मानकर चलिए कि हम exam हॉल में प्रैक्टिस सेट लगा रहे हैं। ऐसा नहीं कि कोई मैथ बना रहे हैं उसमें थोड़ा सा आपको कॉन्सेप्ट में कन्फ्यूजन है तो देख ले रहे हैं, उसका फार्मूला देख रहे हैं, ऐसा नहीं, बिल्कुल ईमानदारी से बनाइए, चाहे कितना भी आए ईमानदारी से बनाइए। और ये जहाँ भी आपको थोड़ा सा मतलब लग रहा है कि यहाँ हमको प्रॉब्लम है उसको देखिए, एक, एक घंटा दो घंटा टाइम निकाल कर उसको प्रॉपर टाइम दीजिए। ये हो गया आपकी तीसरी बात। और चौथी बात कि आप लोग मतलब ए, जब भी exam सेंटर में जाइएगा, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, exam सेंटर में जाइएगा तो आप लोग कोशिश कीजिएगा कि अधिक से अधिक अटैम्प्ट लेने के लिए, क्योंकि इसका निगेटिव बहुत ही कम है। एक सोचिए कि इसका निगेटिव है कि एक अगर गलती करते हैं तो 0.2 आपका कटेगा और एक सही करेंगे तो 2 नंबर आपको मिलेगा। मान लीजिए कि आप लगातार 9 गलत कर दिए और तो आपका कितना जीरो पॉइंट टू इंटू नाइन कीजिएगा तो 1.8 आएगा, और आप एक सही कर देंगे तो 2, मतलब 2 में से 1.8 घटाइएगा तो 0.2 मार्क्स का आपका फिर भी फायदा होने वाला है। तो आप लोग को जो भी क्वेश्चन आ रहे हैं पहले उसको अटेम्प्ट करना है, इसके बाद जो नहीं आ रहे हैं उसको भी आप लोग अपने मतलब जो भी आपका ये लग रहा है कि ये क्वेश्चन सही हो सकता है उसको आप लोग टिक कीजिएगा। और इसके लिए मैं एक ट्रिक अपना बताता हूँ जो कि मैं खुद अपने exam में इसको मैं लागू करता था।
मान लीजिए कोई क्वेश्चन आपके सामने आया, तो कोई भी ऐसा स्टूडेंट नहीं है जिसको सारे क्वेश्चन आते हों। अधिक से अधिक मतलब पाँच छः छः क्वेश्चन ऐसे रहते हैं जिसका आंसर किसी को मालूम नहीं है, लेकिन आप लोग को उसको भी अटैम्प्ट करना है। अगर मान लीजिए कोई क्वेश्चन आया, उसका आंसर आपको मालूम है ही नहीं कि क्या होगा, एक परसेंट भी नहीं मालूम है, तो ये मेरा ऐसा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि उसमें आप सर्च कीजिए कि कौन सा ऑप्शन तीनों से अलग है। अगर मान लीजिए कि तीन ऑप्शन सेम है और एक थोड़ा डिफरेंस टाइप का लग रहा है, तो आप लोग उसको टिक कीजिए। क्योंकि ये मतलब ये बताना अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन कैसे भी आप लोग को मार्क्स बढ़े इसलिए हम ये चीज़ आपको बता रहा हूँ। और दूसरी चीज़, मान लीजिए कोई भी क्वेश्चन है उसका आंसर नहीं मालूम है, चार उसमें ऑप्शन है, तो जो भी जिसका आंसर लगभग लंबा रहता है ना, तो उसको आप लोग टिक कीजिएगा। उम्मीद मतलब ऐसा रहता है कि वो सही हो जाए, क्योंकि ये इसका मतलब गारंटी नहीं है, ये तुक्का है, लेकिन हम जो सोचते हैं कि जो भी मेरे पास एक्सपीरियंस है आप लोगों को बताऊं, ताकि कैसे भी आप लोग एग्जाम में दो नंबर या तीन नंबर या चार मार्क्स का फ़ायदा मिले। ये मार्क्स आपको मेरिट बढ़ाने में बहुत ही हेल्प करेंगे। और कुछ भी आप लोग को क्वेरी होगा तो क्वेश्चन कमेंट्स में आप लोग लिखिएगा, हम आपको जवाब देंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। मेंस के लिए आप लोग पूरा कॉन्फिडेंट रहिए, सोचिए कि मेरा प्रिपरेशन बहुत हो गया है और बाकी बचे हुए जो भी समय है उसको आप लोग वेस्ट नहीं करना है, कहीं शादी उदी में कहीं नहीं जाना है। बस ये सोचना है कि यही दस दिन मेरा फ्यूचर डिसाइड करेगा कि हम आगे क्या करने वाले हैं, मेरे कंधे पर स्टार लगेंगे या नहीं लगेंगे। तो बिल्कुल ही एक एक मिनट का आप लोग को यूटिलाइज करना है, बिल्कुल मतलब जो भी आसपास हो रहा है उससे कट जाना है। बस 25 तारीख को आप लोग, 25 तारीख पर आप लोग का फोकस होना चाहिए। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग को ऑल द बेस्ट।